अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर physics का चैप्टर नंबर थ्री motion चल रहा है हमारा, और पिछली वीडियो तक हम लोग इस चैप्टर के दस प्रॉब्लम्स कवर कर चुके हैं और आज की वीडियो इस चैप्टर की आखिरी वीडियो होगी जिसके अंदर जितने भी प्रॉब्लम्स रहते हैं इस चैप्टर के वो सारे के सारे हम लोग कवर करेंगे। तो सबसे पहले तो ये NUMERICALS की तीसरी वीडियो है चैप्टर नंबर थ्री की, और इसके अंदर जो प्रॉब्लम्स हमने कवर करने हैं वो इलेवन से लेकर सिक्सटीन तक हैं। सिर्फ इतने ही प्रॉब्लम जो हैं वो काम के हैं इस चैप्टर के, जिसके बाद हमारा जो ये चैप्टर नंबर थ्री है, चैप्टर नंबर जो थ्री है ये ख़त्म हो जाएगा। और फिर उसके बाद अगली वीडियो से हम लोग कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट चैप्टर जो है चैप्टर नंबर फोर जो कि motion इन टू डायमेंशन है उसे स्टार्ट करें, motion इन टू डायमेंशन। तो नेक्स्ट वीडियो से, नेक्स्ट वीडियो से जो हम लोग चैप्टर स्टार्ट करेंगे वो ये वाला है। और आज की वीडियो के अंदर ये वाले प्रॉब्लम्स कवर करने के बाद हमारा चैप्टर नंबर थ्री ख़त्म हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं प्रॉब्लम नंबर इलेवन से, और इसका डाटा जो है वो हमने यहाँ पे लिख लिया है। अब अगर प्रॉब्लम की वर्डिंग पढ़ें तो ये काफ़ी आसान सा प्रॉब्लम है, मैट्रिक के अंदर भी जो है वो आपने किया हुआ था, और ये अब जो है मोमेंटम से रिलेटेड सारे के सारे प्रॉब्लम जो है वो स्टार्ट हो गए हैं। तो प्रॉब्लम नंबर इलेवन हमें क्या बता रहा है कि एक सौ ग्राम की बुलेट है, सौ ग्राम की जो है वो बुलेट है आ, जो कि फायर हुई है फ्रॉम अ टेन के जी गन। एक सौ ग्राम की बुलेट थी, सौ ग्राम की बुलेट थी जो कि एक गन में से फायर हुई है, एक गन में से जो है वो फायर हुई है। और इस गन का जो आ, मास था वो आपके पास कितना है, इसको आप बोल दो कि ये मास ऑफ द गन है टेन के जी, जो कि हमने इसके अंदर लिख लिया है। और ये बुलेट जो है वो फायर हुई है, इसको इसको लिख दो कि ये मास ऑफ बुलेट है, मास ऑफ बुलेट जो कि एम बी से हमने शो किया हुआ है, सौ ग्राम है। और मास ऑफ जी एम जी जो है वो आपके पास मास ऑफ गन है जो कि टेन के जी हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो प्रॉब्लम आपको बता रहा है कि एक गन जो कि टेन के जी की थी उसने फायर की सौ ग्राम की bullet with a speed of thousand metre per second. इस बुलेट की जो स्पीड है वो कितनी है, आ, बुलेट की जो स्पीड है वो आपके पास थाउजेंड मीटर पर सेकेंड है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि what is the speed of recoil of the gun, recoil of the gun. तो अगर इस, इस प्रॉब्लम को हम लोग थोड़ा सा explain करके जो है वो समझने की कोशिश करें तो होता क्या है कि जब आप गन को रख के फायर कर रहे होते हो तो यहाँ पे मोमेंटम का केस है, कोलिजन होती है। गन के अंदर आपने देखा होगा कि एक जो उसका पोर्शन होता है या फिर एक जो उसका पार्ट होता है वो जाके बुलेट से स्ट्राइक होता है। ये वाला जो पार्ट होता है बुलेट गन के अंदर जब पड़ी हुई होती है तो एक पार्ट होता है गन का जो कि इस तरह से जाके जब आप घोड़ा खींचते हो गन का तो वो इस तरह से जाके स्ट्राइक करता है इस बुलेट को, और फिर इसके अंदर जो बारूद होता है वो हीट की वजह से जो है वहाँ पे ब्लास्ट होता है और जो हमारे पास बुलेट है वो आगे की तरफ इस तरह से निकल के चली जाती है। तो ये मोमेंटम का केस है, मतलब यहाँ पे जो है वो कोलिजन हो रहा है दो बॉडीज़ के दरमियान। एक बॉडी जो है वो आपके पास एम वन जिसे हमने कहा था जब हम लोग मोमेंटम का केस पढ़ रहे थे, वो आपके पास क्या है, गन है, ये आपके पास जो है वो गन है। और जो एम टू है यानी कि दूसरी जो बॉडी है वो आपके पास क्या है, बुलेट है। तो ये दो आपके पास जो है वो बॉडीज़ हैं, ये दोनों आपस में कोलाइड कर रही हैं। और कोलिजन के बाद क्या होता है, अगर हम लोग डेली लाइफ के अंदर देखें तो जो बुलेट है वो इस तरह से आगे की तरफ फायर होती है, मतलब यूँ निकलती है इस डायरेक्शन के अंदर। और गन के साथ क्या होता है कि गन थोड़ा सा पीछे की तरफ आती है। अगर आपने जो है वो खुद फायर किया हो या कभी देखा हो स्लो मोशन के अंदर, यूट्यूब पे सर्च करके देखना कि जब हम लोग गन को यूँ फायर करते हैं तो बुलेट आगे की तरफ जाती है और जो गन है वो रिकॉइल होती है यानी कि पीछे की तरफ आती है। तो हमें वही स्पीड निकाल के बतानी है रिकॉइल की कि बताओ गन जो है वो कितनी स्पीड के साथ पीछे की तरफ आई होगी। अब इसके अंदर तीन चार चीज़ें जो आपने समझनी है। <clears throat> कोलिजन से पहले यानी कि जब आपने घोड़ा दबाया उससे पहले जो कंडीशन थी वो दोनों की दोनों चीज़ें रेस्ट के अंदर थी। मतलब मैंने यूँ पकड़ी हुई है आ, गन, तो गन खुद भी और उसके अंदर जो बुलेट है दोनों रेस्ट के अंदर है। तो उसका मतलब कि इनिशियल वेलोसिटीज़ जो हैं वो आपके पास दोनों की ज़ीरो ज़ीरो आएंगी, बुलेट की भी और गन की भी। और जो हमारे पास केस लगता है वो क्या है, ये वाला formula law of conservation of momentum वाला जो केस था वो यहाँ पे लगेगा, जो कि क्या था कि M one U one plus M two U two is equals to M one V one plus M two V two V two. और ये हमें क्या बताता था कि total momentum before collision, total momentum before collision is equals to total momentum after collision. तो यहाँ पे जो एम वन है उसको हमने एम बी बोल दिया, ठीक है, और जो यू वन है ये फिर आपके पास यू बी हो जाएगा, यानी कि initial speed of the bullet. इसी तरह फिर जो एम टू है वो आपके पास मास ऑफ द गन है और जो यू टू होगा वो आपके पास initial speed of the gun हो जाएगी जो कि ज़ीरो है। फिर जो यहाँ पे वी वन है वो फाइनल वेलोसिटीज़ या फिर वेलोसिटी आफ्टर कोल्यूजन होती है, तो बुलेट की जो है वो आपको दी हुई है जो कि थाउजेंड मीटर पर सेकेंड है। उन्होंने आपको बताया था कि जब फायर हुआ तो बुलेट इतनी स्पीड से जो है वो निकल के आगे आगे की तरफ जो है वो गई। तो ये, अ, हमारे पास क्या होगी, फाइनल स्पीड या फिर, अ, speed after collision of bullet, तो वो हमने यहाँ पे लिख दिया। और फाइनल या फिर कोल्यूजन के बाद गन की जो स्पीड थी जो कि पीछे की तरफ आई वो, वो आपने निकाल के बतानी है। तो बस ये आपके पास जो है प्रॉब्लम की एक्सप्लेनेशन है। अब अगर इसे सॉल्व करें <clears throat> तो, आ, सारा प्रॉब्लम तो हमने समझ लिया है कि उन्होंने पूछा हुआ क्या है और आपको बताना क्या है। तो डायरेक्ट यहाँ पे जो आप लगाओ कि according to law of conservation of momentum, law of conservation of momentum हमने क्या पढ़ा था इसके अंदर कि M one U one plus M two U two जो है वो इक्वल होता है M one V one plus M two V two के। अब यहाँ पे एम वन को रिप्लेस कर दो मास ऑफ बुलेट और you one को रिप्लेस कर दो, आ, स्पीड, इनिशियल स्पीड ऑफ या फिर कोलिजन से पहले वाली स्पीड ऑफ बुलेट, और यहाँ पे जो है वो गन वाली डाल दो is equals to mass of bullet and V of bullet plus mass of gun and V of gun. <clears throat> ये जी और जो आपके पास बी है ये हम लोगों ने कन्फ्यूजन से बचने के लिए लगाया है। आप एम वन भी लगा सकते हो और अपनी मर्ज़ी से कोई भी चीज़ लगा सकते हो। अब यहाँ पे, आ, ये जो आपको मास दिया हुआ है ये ग्राम के अंदर दिया हुआ है, तो सबसे पहली चीज़ जो हम लोग चेक करते हैं वो यूनिट चेक करते हैं कि सारी की सारी यूनिट एस आई सिस्टम के अंदर होनी चाहिए। तो बाकी तो सारी एस आई सिस्टम के अंदर है, सिर्फ ये जो ग्राम है इसे हमने, हमें जो है वो कन्वर्ट करना पड़ेगा के जी के अंदर। तो के जी और ग्राम का क्या रिलेशन है आपस में? एक के जी के अंदर कितने ग्राम होते हैं सबको पता है, थाउजेंड ग्राम होते हैं। तो अब आपको जो है वो सौ ग्राम दिया हुआ है और आपको उसे कन्वर्ट करना है केजी के अंदर, तो क्या करोगे, थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे, थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे तो ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, और वन डिवाइडेड बाय टेन जो आपके पास आंसर आएगा वन डिवाइडेड बाय टेन का वो ज़ीरो पॉइंट वन आएगा, तो ज़ीरो पॉइंट वन के जी। और अब अगर, अ, सारी की सारी वैल्यूज़ हम लोग, अ, इस वाली इक्वेशन के अंदर डालें तो मास ऑफ बुलेट जो है आपके पास ज़ीरो पॉइंट वन के जी है, तो एम बी की जगह पे हमने इसकी वैल्यू डाल दी। फिर इनिशियल वेलोसिटी जो है वो आपके पास ज़ीरो आएगी, तो यहाँ पे zero plus mass of the gun जो है वो आपके पास टेन, और जो इनिशियल जो कोलिजन से पहले जो स्पीड है वो ज़ीरो है गन की भी, तो यहाँ पे zero is equals to mass of the bullet zero point one, और जो, आ, वी बी है उसकी वैल्यू कितनी है थाउजेंड, तो यहाँ पे जो आपके पास थाउजेंड आ जाएगा, और प्लस टेन जो कि मास ऑफ गन है, और वी जी जो आपने कैलकुलेट करनी है तो V G as it is. इस पूरी लेफ्ट हैंड साइड के ऊपर जो ज़ीरो आ जाएगा क्योंकि ज़ीरो इससे मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो, और प्लस ज़ीरो टेन से मल्टीप्लाई होगा तो zero, zero plus zero is equal to zero.
फिर, आ, जब इस, इस 0.1 को आप मल्टीप्लाई करवाओगे 1000 से तो आपके पास क्या आंसर आएगा, 100, आ, जो कि हम, हमें जो है वो पता है क्योंकि हमने 100 को डिवाइड किया था 1000 से तो कितना आया था 0.1। अब अगर 0.1 को मल्टीप्लाई करवाओगे 1000 से तो आपके पास दोबारा से 100 आ जाएगा। और आप कैलकुलेटर भी इस्तेमाल कर सकते हो, कंफर्म कर लेना उससे। और आगे 10 और साथ में वी जी जो है वो एज इट इज़ आ जाएगा। फिर, अ, हमें जो है वो आंसर चाहिए वी जी का, तो ये वाली टर्म इज इक्वल टू किस तरफ आएगी, माइनस में हो जाएगी, तो माइनस का 100 इज इक्वल्स टू 10 टाइम्स वेलोसिटी ऑफ द गन या फिर, अ, फाइनल वेलोसिटी ऑफ द गन। अब वी जी चाहिए तो 10 जो है यहाँ पे आके डिवाइड हो जाएगा, तो माइनस का 100 divided by 10 is equals to V जी, और वी जी की फाइनल वैल्यू क्या आएगी, इस 0 से 0 कट जाएगा, माइनस का 10 मीटर पर सेकेंड। तो ये आपके पास जो है वो <clears throat> स्पीड आई है जो कि रिकॉइल ऑफ द गन है। तो यहाँ पे आप लिख दो कि recoil of the gun will be minus का 10 मीटर पर सेकेंड। अच्छा, ये जो यहाँ पे माइनस आ रहा है ये हमें ये बता रहा है कि जो डायरेक्शन है आ, हमारे पास गन की वो पीछे की तरफ होगी, बुलेट इस डायरेक्शन के अंदर जाएगी और गन जो है वो अपोजिट डायरेक्शन के अंदर पीछे आएगी। तो इस आंसर से भी, आ, हमें ये बात पता लग रही है कि गन जो है वो पीछे की तरफ आएगी और कितनी स्पीड से आएगी, 10 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से पीछे की तरफ, यानी कि ये उसकी जो है वो रिकॉइल की स्पीड होगी। तो ये था हमारे पास प्रॉब्लम नंबर 11 जो कि काफ़ी आसान सा प्रॉब्लम था। <clears throat> अब हम लोग बढ़ते हैं प्रॉब्लम नंबर 12 की तरफ और उसको देखते हैं कि वो क्या है। जी, तो ये हमारे पास प्रॉब्लम नंबर 12 है जिसका थोड़ा सा जो डाटा है वो, अ, हम लोगों ने यहाँ पे लिख लिया है। और अगर इसकी वर्डिंग पढ़ें तो वर्डिंग इसकी कुछ इस तरह से है कि अ 50 ग्राम बुलेट इज़ फायर्ड इनटू अ 10 के जी ब्लॉक। हमारे पास 50 ग्राम की एक बुलेट थी, 50 ग्राम की जो है वो आपके पास एक बुलेट थी, ये जो है वो आपके पास बुलेट है जो कि फायर हुई एक टेन के जी, टेन के जी के ब्लॉक के अंदर। ये आपके पास जो है वो एक ब्लॉक है जिसका वज़न 10 के जी है और यहाँ से बुलेट जो है वो फायर हुई इस ब्लॉक के अंदर। That is suspended by a long cord. और ये ब्लॉक है ये सस्पेंड हुआ हुआ है रूफ के साथ एक लंबी कोड के ज़रिए से, एक लंबे धागे से ये जो ब्लॉक है इस तरह से सस्पेंड हुआ हुआ है। तो एक बुलेट जो है वो फायर की गई इस जो है वो ब्लॉक के अंदर जो कि सस्पेंडेड है लॉन्ग कॉर्ड से, so that it can swing as a pendulum. और जैसे ही बुलेट फायर हुई, जैसे ही इस बुलेट ने स्ट्राइक किया और पेनिट्रेट किया इस ब्लॉक के अंदर, तो ये जो ब्लॉक है ये स्विंग करने लग गया पेंडुलम की तरह, ये स्विंग करने लग गया पेंडुलम की तरह।
कुछ इस तरह से, और इस तरह से जो है वो स्विंग किया कि if the block is displaced so that its centre of gravity rises by 10 centimetre. इस ब्लॉक की जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी थी वो ग्राउंड से राइज कर गई कितनी, 10 सेंटीमीटर तक। 10 सेंटीमीटर तक इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी, यानी कि ये जो, आ, ब्लॉक था ये तकरीबन 10 सेंटीमीटर तक ग्राउंड से ऊपर की तरफ चला गया जब इस, आ, बुलेट ने इसको स्ट्राइक किया इस तरह से। अब आपसे पूछा क्या जा रहा है कि what was the speed of the bullet, bullet की स्पीड कितनी थी, यानी कि वो कितनी स्पीड से चलती हुई आई और उसने इस ब्लॉक को आके हिट किया। तो कहानी जो है वो सारी की सारी हमें समझ में आ गई कि बुलेट जो है वो फायर की गई, कुछ स्पीड से आ रही थी बुलेट, वो स्पीड आपने पता करनी है। और हुआ क्या कि इस बुलेट ने इस ब्लॉक को जो है वो स्ट्राइक किया और इसके अंदर पेनिट्रेट कर गई। और पेनिट्रेट का मतलब कि ये जो बुलेट है ये इसी के अंदर इस तरह से फंस जाएगी। बुलेट जब ब्लॉक के अंदर घुसेगी तो ब्ल-, अ, ब्लॉक के अंदर जो है वो फंस जाएगी और ब्लॉक जो है वो इस तरह से पेंडुलम की तरह स्विंग करने स्टा-, अ, करना स्टार्ट कर देगा। और कितना ऊपर तक जाएगा ज़मीन से, 10 सेंटीमीटर तक। अब आपने बताना है कि जो बुलेट की इनिशियल स्पीड थी वो कितनी है। तो ये सारे का सारा डाटा जो है उन्होंने यहाँ पे, आ, बना लिया जितना उन्होंने हमें सवाल के अंदर दिया हुआ था। मास ऑफ द बुलेट जो कि एम वन है वो कितना है, 50 ग्राम। अब इसे, आ, हम लोग जो साथ साथ चेंज भी कर लेते हैं के जी के अंदर। तो के जी के अंदर जब आप इसे लेके जाएंगे तो आपके पास क्या आंसर आएगा, 0.05 के जी। और वो कैसे आएगा, आप 50 को जो है वो डिवाइड कर दो, 50 डिवाइडेड बाय 1000, तो 0.05 के जी। हम पिछले सवाल के अंदर भी जो करके आ चुके हैं। मतलब करना क्यों है, ऐसा यूनिट के अंदर लेके आना है आपने सारी चीज़ों को। ये पहले से ही ऐसा ही के अंदर है 10 के जी जो कि, आ, इस ब्लॉक का मास है। और फिर, आ, जो ये हाइट है सेंटीमीटर के अंदर दी हुई है तो आपको मीटर के अंदर लेके जाना पड़ेगा। कैसे करोगे, 100 से डिवाइड कर दो। हमें पता है कि एक मीटर के अंदर, एक मीटर के अंदर 100 सेंटीमीटर होते हैं और आपको सेंटीमीटर के अंदर दिया हुआ है, आपको मीटर के अंदर जाना है तो डिवाइड करवा, करवा दोगे। तो आंसर कितना आएगा, 0.1 मीटर, 0.1 मीटर। तो इसकी जो, आ, हम लोग वैल्यू यूज़ करेंगे वो ये वाली करेंगे केजी वाली, और हाइट की जो वैल्यू यूज़ करेंगे वो, आ, ये मीटर वाली करेंगे जो कि हमने कन्वर्ट कर दी है। अच्छा, अब अगर यहाँ पे हम लोग कुछ, आ, डाटा और देखें तो ये जो ब्लॉक है शुरुआत के अंदर कोलिजन से पहले रेस्ट के अंदर होगा, मतलब रुका हुआ होगा ऐसे, तो इसकी जो इनिशियल वेलोसिटी होगी वो कितनी होगी, 0 मीटर पर सेकेंड।
इसकी तो निकाल के बतानी है ना हमें, कोलिजन से पहले वाली वैल्यू स्पीड की, इसकी कितनी होगी, ज़ीरो मीटर पर सेकेंड की होगी। और अगर फाइनल वेलोसिटीज़ की बात करें तो हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि ये जो बुलेट बुलेट है, जब ये इस ब्लॉक को हिट करेगी, स्ट्राइक करेगी, तो ब्लॉक के अंदर ही जो है वो रह जाएगी और दोनों एक ही बॉडीज़ बन जाएंगी, ब्लॉक भी और बुलेट भी दोनों अब एक ही बॉडीज़ बन गई हैं। और जब ये दोनों एक साथ मूव कर रही होंगी तो जितनी वेलोसिटी से ब्लॉक मूव कर रहा होगा उतनी ही वेलोसिटी आपके पास बुलेट की भी होगी, मतलब दोनों की वेलोसिटी भी सेम हो जाएंगी। तो इसका मतलब कि वी वन जो है वो बराबर हो जाएगी वी टू के, जिसको हम लोग वी का नाम दे रहे हैं। तो मतलब ये दोनों जिस वेलोसिटी से मूव करेंगी वो सेम होगी और वो आपके पास किसके बराबर है, वी के। तो बस ये आ, आपके पास जो है वो डाटा है। और यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो आ, हमें दो चीज़ें इस्तेमाल करनी पड़ेंगी, दो लॉज इस्तेमाल करने पड़ेंगे। तो देखते हैं साथ साथ। सबसे पहला जो लॉ है वो हम लोग देखें तो according to law of conservation of momentum, law of conservation of momentum को अगर हम लोग यहाँ पे लगाएं, क्योंकि कोलिजन हो रही है, तो आ, हमें पता है कि क्या होता है law of conservation of momentum, M one U one plus M two U two is equals to M one V one plus का एम टू और साथ में वी टू। अब अगर यहाँ पे हम लोग जो है वो कुछ अपनी मर्ज़ी की, यहाँ से बेसिकली एक इक्वेशन बनेगी और वो हम लोग देखते हैं। हमें क्या पता क्या करना है, यू वन, तो एम वन अभी वैल्यूज हम लोग नहीं डाल रहे इसकी, U one plus M two जो कि टेन के जी है, जो कि ब्लॉक का मास है, वो भी अभी अभी फ़िलहाल हम लोग नहीं डाल रहे। यू टू की वैल्यू ज़ीरो है, ज़ीरो पुट कर दो, ज़ीरो जो है हमने यहाँ पे पुट कर दिया। और एम वन वी वन किसके बराबर है, वी के, तो यहाँ पे वी पुट कर देंगे, प्लस एम टू और वी टू किसके बराबर है, वो भी वी के बराबर है, मतलब दोनों की दोनों वैल्यूज जो है वो सेम है, तो दोनों की जगह पे हमने वी लगा दिया। अब ये ज़ीरो जब एम टू से मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, M one U one is equals to M one V. और ये तो एक और चीज़ इसी के अंदर अगर कर दें कि वी दोनों के अंदर कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से अगर हम लोग वी कॉमन ले लें तो पीछे क्या बचेगा, M one plus M two और इंटू वी, मतलब वी को हमने दोनों से कॉमन ले लिया, दोनों के अंदर आ रहा था तो दोनों में से हमने कॉमन ले लिया। तो ब्रैकेट के अंदर क्या बचा, M one plus M two. अब हमें क्या चाहिए, यू वन, तो यू वन को यही रहने दो और एम वन को जो है वहाँ जाके डिवाइड करवा दो, तो एम वन प्लस का M two divided by M one into V, ये आपके पास क्या बन गई, इक्वेशन नंबर वन। ये आपके आपके पास जो है इक्वेशन नंबर वन बोल गई बन गई। और अब अगर यहाँ पे देखें तो हमारे पास एम वन भी मौजूद है जो कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव के जी है, एम टू भी मौजूद है जो कि टेन के जी है, और एम वन की वैल्यू वही ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव के जी। जो चीज़ नहीं पता वो यहाँ पे क्या है, वी।
सारा मसला ही जो है वो यहाँ पे आ रहा है कि वी कहाँ से निकालें। वी क्या कि जब ये बुलेट इसको स्ट्राइक करेगी और ये दोनों एक साथ मूव करना स्टार्ट करेंगे पेंडुलम की तरह, तो इन कितनी स्पीड से जो है ये ट्रैवल करना स्टार्ट करेंगी या फिर इनकी कितनी स्पीड होगी, मतलब जो पेंडुलम की तरह स्टार्ट कर रही है उसकी वेलोसिटी कितनी है। तो उसके लिए आपको लगाना पड़ेगा एक और लॉ, जो कि कौन सा है, according to law of conservation of energy, according to law of conservation, law of conservation of energy, यहाँ पे वो भी लगेगा। अब आपको अगर याद हो तो इसी तरह का केस हमने पेंडुलम वाला मैट्रिक क्लास के अंदर पढ़ा था कि जब पेंडुलम जो इस तरह से मूव कर रहा होता है, तो जब ये मूव कर रहा होता है तो इसकी काइनेटिक एनर्जी, मतलब जब ये इस पॉइंट से, इस मीन पोजीशन से मूव करना स्टार्ट करता है और यहाँ तक जाता है, तो आहिस्ता आहिस्ता इसकी काइनेटिक एनर्जी चेंज होकर पोटेंशियल एनर्जी के अंदर चेंज हो रही होती है। लेकिन law of conservation of energy हमें ये बताता है कि आपके पास टोटल एनर्जी हमेशा सिस्टम की कंजर्व रहती है, और वही कॉन्सेप्ट जो है यहाँ पे लग रहा था पेंडुलम वाले केस के अंदर कि काइनेटिक एनर्जी इसकी ख़त्म नहीं हो रही, मतलब ये कि हम जो पेंडुलम को यहाँ तक लेके आएँ और छोड़ें तो पेंडुलम यूँ जाएगा और फिर मीन पोजीशन से स्टार्ट होता हुआ यूँ आएगा, तो यहाँ पे मूव कर रहा है और करते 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 जब इस पॉइंट पे आएगा तो वो ज़ीरो हो जाएगा, मतलब उसकी उसकी जो स्पीड है वो ख़त्म हो जाएगी। तो स्पीड ख़त्म नहीं होती, मतलब उसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो ख़त्म नहीं होती बल्कि चेंज हो जाती है पोटेंशियल एनर्जी के अंदर। यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये ग्राउंड से कुछ ना कुछ हाइट के ऊपर है, तो इसकी जितनी भी काइनेटिक एनर्जी है वो बेसिकली चेंज हो जाती है पोटेंशियल एनर्जी के ऊपर। यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी, और जब यहाँ पे पहुँचेगा तो वो, वो सारी की सारी कन्वर्ट हो चुकी होगी किसके अंदर, पोटेंशियल एनर्जी के अंदर। और अगर इसको जो है वो हम लोग <clears throat> एक इक्वेशन की फॉर्म में लिखें तो उसको हम लोग यूँ लिख सक-, लिख सकते हैं कि काइनेटिक एनर्जी इस पॉइंट से kinetic energy of bullet plus kinetic energy of block, ये स्मॉल बी जो है बुलेट को शो कर रहा है और जो कैपिटल बी है वो ब्लॉक को शो कर रहा है। टोटल इन दोनों की एनर्जी, क्योंकि अब ये दोनों एक ही चीज़ बन चुके हैं तो हमें दोनों को कंसिडर करना पड़ेगा, is equal to potential energy of, uh, bullet और plus potential energy of block. मतलब ये कि जो भी काइनेटिक एनर्जी आहिस्ता आहिस्ता ये लूज़ करते जाएंगे दोनों के दोनों ऑब्जेक्ट, वो आहिस्ता आहिस्ता पोटेंशियल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट होता जा-, होता जाएगा। और ये जो एच दिया हुआ है उन्होंने, ये बेसिकली इसी वजह से दिया हुआ है। काइनेटिक एनर्जी का जो फार्मूला है वो हमें पता है किसके बराबर है, हाफ का एम वी स्क्वायर, और जो पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला है वो एम जी एच के बराबर होता है। अब अगर यहाँ पे वैल्यूज़ पुट करें तो हाफ का एम वन जो कि आपके पास बुलेट है, एम वन वी स्क्वायर, क्योंकि वी तो सेम ही है दोनों की, तो वी स्क्वायर और प्लस हाफ का एम टू जो कि ब्लॉक है और V square is equals to potential energy of bullet किसके बराबर होगी, एम वन जी एच और प्लस का एम टू जो कि आपके पास जो है ब्लॉक है और साथ में जी एच। अब अगर यहाँ पे देखें तो इन दोनों टर्म्स के अंदर हाफ का वी स्क्वायर जो है वो कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से हाफ का वी स्क्वायर कॉमन लेंगे और ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, एम वन प्लस का M two is equals to इसके अंदर से जी एच जी एच कॉमन आ रहा है तो एम वन प्लस का एम टू जो है ब्रैकेट के अंदर बचेगा और जी एच जो है वो हमने कॉमन ले लिया, जी एच हमने कॉमन ले लिया। अब इस ब्रैकेट से ये वाला ब्रैकेट कैंसिल, क्योंकि ये पूरी की पूरी एक टर्म है और ये पूरी की पूरी जो है एक टर्म है और दोनों जो है वो सेम पोजीशन के ऊपर आ रहे हैं इज इक्वल टू के, तो हम इसे कैंसिल कर सकते हैं। या फिर ये यहाँ पे इस पूरे, इस पूरी वैल्यू से मल्टीप्लाई हो रहा है, इज इक्वल टू को साइन क्रॉस होगा और यहाँ पे आएगा तो पूरी वैल्यू से डिवाइड होगा, तो तब भी आप उस तरह से भी करके काट सकते हो या डायरेक्ट भी काट सकते हो। अब जो चीज़ रह गई हमारे पास वो क्या, क्या बची, हाफ का वी स्क्वायर इक्वल्स टू जो है वो यहाँ पे जी एच। हमें सिर्फ वी की वैल्यू चाहिए तो V square is equals to two G H, दोनों तरफ जो है वो स्क्वायर रूट ले लो, स्क्वायर से जो है वो रूट कैंसिल, और वी की जो वैल्यू आएगी वो किस तरह से आएगी, टू जी एच इस फॉर्मूले से। अब वैल्यूज़ पुट करो तो टू जी की वैल्यू जो है वो नाइन पॉइंट एट है और जो एच है आपके पास वो कितना उन्होंने दिया हुआ है zero point one, zero point one और अंडर रूट। तो वी की जो फाइनल वैल्यू है वो आपके पास कितनी आ रही है, two multiplied by nine point eight और मल्टीप्लाइड बाय ज़ीरो पॉइंट वन, तो one point four metre per second, one point four metre per second ये आपके पास जो है वो फाइनल वेलोसिटी आएगी, जिस वेलोसिटी के साथ ये दोनों के दोनों इस तरह से मूव कर रहे होंगे, जो कि आप यहाँ पे पुट करोगे। और अब आप जो है वो initial speed of the bullet आसानी से निकाल सकते हो। तो इसे जो हम लोग मिटा देते हैं और इक्वेशन नंबर वन के अंदर v की वैल्यू जो है वो इंसर्ट कर देते हैं। तो इक्वेशन नंबर वन हमें क्या बता रही है कि you one अगर आपने निकालना है तो वो कैसे निकलेगा, M one plus M two. M one कितना है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव और प्लस का एम टू कितना है टेन, तो यहाँ पे टेन और यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव और इंटू we की जगह पे जो है आपके पास वन पॉइंट फोर आ जाएगा। इस पूरे को सॉल्व करो कैलकुलेटर के अंदर रख के तो आपके पास आंसर है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव प्लस का ten divided by zero point zero five और मल्टीप्लाई में वन पॉइंट फोर, तो जो आंसर आ रहा है वो कितना आ रहा है two eight one point four metre per second.
और अगर इसे हम लोग मैच करें बुक के साथ तो बुक के अंदर भी आपका जो है वो यही आंसर लिखा हुआ है, तो इसका मतलब कि हमने सही सॉल्व किया है। तो इसका मतलब कि बुलेट की जो स्पीड होगी, जितनी स्पीड से वो आई होगी और उसने ब्लॉक को स्ट्राइक किया होगा वो इतनी होगी 281.4 मीटर पर सेकेंड। तो ये आपके पास जो है प्रॉब्लम नंबर 12 था। अब, अब जो है हम लोग बढ़ते हैं प्रॉब्लम नंबर 13 के ऊपर और उसे देखते हैं कि वो क्या है। जी, तो ये हमारे पास प्रॉब्लम नंबर 13 है और इसकी वर्डिंग कुछ इस तरह से है कि एक मशीन गन है जो कि 10 बुलेट जो है वो फायर करती है एक सेकंड के अंदर इनटू अ टारगेट। एक टारगेट के ऊपर एक मशीन गन 10 बुलेट जो है वो एक सेकंड के अंदर फायर करती है। अच्छा, यहाँ पे जो टाइम हमें दिया हुआ है, टाइम जो है वो आपके पास एक सेकंड है। एक सेकंड के अंदर 10 बुलेट्स एक साथ जाके एक टारगेट के ऊपर मशीन गन जो है वो फायर कर रही है। अब आपसे बोला जा रहा है कि ईच बुलेट वेट्स 20 ग्राम, एक बुलेट का जो मास है वो आपके पास कितना है, 20 gram, and has had a speed of 1500 metre per second. और उनकी जो फाइनल स्पीड है, यानी कि फायर के बाद जो उनकी स्पीड, जितनी स्पीड से वो निकल के जा रहे हैं वो कितनी है, 1500 मीटर पर सेकेंड। आपसे बोला क्या जा रहा है कि find the force necessary to hold the gun in position. Force निकाल के बताओ कि कितनी फोर्स हम लोग लगाएं कि उस गन को पकड़ के रखें, होल्ड करके रखें। तो ये चीज़ जो है वो आपने निकाल के बतानी है। और सबसे पहले इस ग्राम को जो है आपने चेंज करना पड़ेगा केजी के अंदर, तो इसको जो है हम लोग यहाँ पे चेंज करके लिखते हैं मास ऑफ द बुलेट जो है वो आपके पास कितना है, 20 ग्राम। और ग्राम से जब आप जा रहे होते हो केजी के अंदर तो 1000 से डिवाइड कर देते हो, तो 20 डिवाइडेड बाय 1000 आपके पास कितना आंसर आएगा, 0.02 केजी। इसको आप जो है वो यूँ लिख सकते हो कि और 0.02 केजी, ये ग्राम के अंदर है, हमने इसको जो है वो केजी के अंदर कन्वर्ट कर दिया। अब अगर हम लोग फोर्स निकालना चाहें, <clears throat> अच्छा एक और चीज़ कि यहाँ पे ये जो मास दिया हुआ है ये इन्होंने सिर्फ एक बुलेट का दिया हुआ है, ये आपके पास सिर्फ एक बुलेट का मास है और टोटल बुलेट्स आपके पास कितनी है, 10 बुलेट्स हैं। तो टोटल मास भी आ, सबसे पहले जो है, जो है वो आप लोग यहाँ पे निकाल लो कि total mass of 10 bullets will be कितना होगा, 0.02 के जी, और इसको मल्टीप्लाई कर दो 10 से। <clears throat> 0.02 जो है वो एक बुलेट का मास है, 10 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आ, आपके पास जो है वो 10 बुलेट्स का मास आ जाएगा। तो कितना आ रहा है, 0.2 के जी। तो मतलब ये वाला मास जो है वो आपने इस्तेमाल करना है। तो अगर हम लोग देखें यहाँ पे तो आपके पास जो है वो मास दिया हुआ आपको और फाइनल वेलोसिटी दी हुई है और आपको जो है वो टाइम दिया हुआ है।
इन तीनों चीज़ों को यूज़ करते हुए आपने जो है वो फोर्स निकाल के बतानी है। और एक और चीज़ यहाँ पे हम लोग ऐड कर सकते हैं कि जो इनिशियल वेलोसिटी होगी, अगर आप लोग देखो तो इनिशियल वेलोसिटी बुलेट्स की क्या होगी फायर करने से पहले, ज़ीरो। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि ज़ीरो मीटर पर सेकंड जो है वो इनिशियल वेलोसिटी होगी, क्योंकि दोनों की दोनों चीज़ें जो कि आपके पास बुलेट्स भी और जो आपके पास गन है दोनों की दोनों ज़ीरो होंगी शुरुआत के अंदर। ये तो कोलिजन के बाद जो है वो जो बुलेट्स हैं वो आगे की तरफ निकल के जाएंगी और गन जो है वो पीछे की तरफ इस तरह से रिकॉइल होगी। तो इनिशियल वेलोसिटी भी यहाँ पे आप लिख सकते हो कि इनिशियल वेलोसिटी जो है ये आपको गिवन है। अब इन सब चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए आपने फोर्स जो वो निकाल के बतानी है। और अगर आप लोगों ने <clears throat> मोमेंटम वाली वीडियो देखी हो गौर से, तो मोमेंटम वाली वीडियो के अंदर हमने एक चीज़ पढ़ी थी एंड में कि rate of change of momentum जो होता है, rate of change of momentum जो होता है वो किसके बराबर होता है, फोर्स के। और इसका एक फार्मूला भी ड्राइव करके हम लोग लेके आए थे कि फोर्स जो होता है वो आपके पास किसके बराबर होता है, फाइनल मोमेंटम माइनस का initial momentum divided by time. और अगर इसको थोड़ा सा जो है वो हम लोग एक्सपेंड करें तो मोमेंटम की जो वैल्यू होती है वो एम वी एफ के बराबर होगी, मास इंटू वेलोसिटी। और चूँकि यहाँ पे फाइनल लिखा हुआ है तो वेलोसिटी के साथ फाइनल आएगा, और mass into initial velocity divided by time. दोनों के अंदर मास आ रहा है तो मास को अगर हम लोग कॉमन ले लें तो वी एफ माइनस का वी आई ब्रैकेट के अंदर बचेगा और अपॉन में टी। तो ये सारी की सारी चीज़ें हमारे पास मौजूद है। इस, इस जो है वो इक्वेशन के अंदर डालो तो फोर्स की वैल्यू आसानी से निकल आएगी। तो F is equals to mass की कितनी वैल्यू है 0.2, तो यहाँ पे हम लोग डाल देंगे 0.2। वी एफ की जो वैल्यू है वो आपके पास कितनी है 1500, और माइनस का जो वी आई है वो कितनी है 0, तो यहाँ पे 0 पुट कर दिया और डिवाइडेड बाय आपके पास 1। F is equals to 0.2, fifteen hundred में से 0 जाएंगे तो 1500 ही बचेंगे, और डिवाइड बाय 1 जो है वो आपके पास जो भी ऊपर वैल्यू वो वही वाली वैल्यू आएगी, 1 से डिवाइड करने पे जो है वो आंसर के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो 0.2 मल्टीप्लाइड बाय 1500, तो आपके पास जो आंसर आएगा फोर्स का वो कितना आएगा 300 न्यूटन। इसका मतलब कि 300 न्यूटन की फोर्स रिक्वायर्ड है उस गन को पकड़ के रखने के लिए, मशीन गन को पकड़ के रखने के लिए, जबकि वो कितनी बुलेट्स जो है वो फायर कर रही है एक सेकंड के अंदर, ती-, 10 बुलेट्स, जिनका मास कितना है हाँ 0.02 के जी। एक बुलेट का मास 0.02 के जी है और 10 बुलेट्स अगर एक साथ निकलनी है तो उनका मास 0.2 के जी है। तो 0.2 के जी का जब मास मशीन गन फायर कर रही है तो उसको होल्ड करने के लिए जितनी फोर्स रिक्वायर्ड है वो 300 न्यूटन है। और अगर इसे हम लोग मैच करें बुक वाले आंसर के साथ तो बुक में भी 300 न्यूटन है, तो इसका मतलब हमने सही किया है। तो ये आपके पास छोटा सा प्रॉब्लम था, प्रॉब्लम नंबर 13। <clears throat> अब बढ़ते हैं प्रॉब्लम नंबर 14 के ऊपर और उसको देखते हैं कि वो क्या है। जी, तो ये हमारे पास प्रॉब्लम नंबर 14 है और ये हमें क्या बता रहा है कि a cyclist is going up a slope of 30 degree. एक साइकिलिस्ट है, एक साइकिलिस्ट है जो कि स्लोप के ऊपर जा रहा है। अच्छा, यहाँ से जो वो आपके पास इंक्लाइन प्लेन वाले न्यूमेरिकल जो है वो स्टार्ट हो रहे हैं। तो इंक्लाइन प्लेन का जितना भी डाटा था उसके अंदर जितने भी फार्मूले वगैरह हमने बनाए थे वो इंक्लाइन प्लेन वाली वीडियो के अंदर देख लेना, प्लेलिस्ट के अंदर मौजूद होगी चैप्टर नंबर 3 के। तो ये आपको जो है वो थीटा दिया हुआ है स्लोप का या फिर इस जो है वो इंक्लाइन प्लेन का जो कि 30 डिग्री है, और आपसे बोला जा रहा है कि इसके ऊपर एक साइकिलिस्ट ऊपर की तरफ जा रहा है। एक साइकिलिस्ट है जो कि कुछ इस तरह से इस डायरेक्शन के अंदर ऊपर की तरफ जा रहा है with the speed of 3.5 metre per second. कितनी स्पीड के साथ जा रहा है, इनिशियल वेलोसिटी इसकी कितनी है, 3.5 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से यूँ ये 30 डिग्री के स्लोप के ऊपर इस तरह से ऊपर की तरफ जा रहा है। और आपसे क्या पूछा जा रहा है कि इफ़ ही स्टॉप्स पैडलिंग, और इतनी वेलोसिटी के ऊपर अगर ये पैडल करना, पैडल मारना, मारना जो है वो छोड़ दे तो बताओ how much distance will he move before coming to rest. तो बताओ कि कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा before coming to rest, rest में आने से पहले पहले तक। तो आखिर में तो जाके रेस्ट के अंदर ही आएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसकी फाइनल वेलोसिटी जहाँ पे भी जाके ये रेस्ट के अंदर आएगा, जहाँ पे भी जाके रेस्ट के अंदर आएगा, तो इसका मतलब कि फाइनल वेलोसिटी जो है वो इसकी 0 मीटर पर सेकेंड ही होनी है। तो हमने यहाँ पे लिख दिया कि फाइनल वेलोसिटी जो है वो इस बंदे की 0 मीटर पर सेकेंड हो जाएगी। और जो, आ, डिस्टेंस एक ट्रैवल करेगा, जहाँ से इसने पैडल मारना छोड़ा है वहाँ से लेकर जहाँ तक ये जो है वो जा रहा है रेस्ट के अंदर जब तक आता है, तो बताओ इसका डिस्टेंस जो है वो कितना होगा, या फिर ये रेस्ट में आने तक कितना डिस्टेंस जो है वो ट्रैवल कर लेगा। और अगर यहाँ पे हम लोग देखें, बस इतना सी प्रॉब्लम है जो आपके बुक के अंदर उन्होंने आपको डाटा दिया हुआ वो सिर्फ यही है। और अगर यहाँ पे हम लोग देखें तो, आ, अगर, आ, हम लोग यूँ स्लोप के ऊपर भी जा रहे हों और पैडल मार रहे हों और अचानक से पैडलिंग छोड़ दें तो उसी वक्त हम लोग रेस्ट के अंदर नहीं आ जाते, बल्कि थोड़ा सा डिस्टेंस जो वो ट्रैवल करने के बाद रेस्ट के अंदर आते हैं। और ये किसकी वजह से होता है? इनर्शिया की वजह से। ये चीज़ भी हमने जो है वो पहले काफ़ी बार डिस्कस की हुई है कि अगर स्ट्रेट रोड के ऊपर भी, अगर स्ट्रेट रोड के ऊपर भी आ, हम जो है वो इस तरह से चल रहे हो, साइकिल चला रहे हो और पैडल मारना छोड़ दें। पैडल मारने, आ, मा, आ, मारना छोड़ने का मतलब क्या कि फोर्स लगाना छोड़ दें, तो उसी मोमेंट के ऊपर, आ, हम लोग रेस्ट के अंदर नहीं आएंगे, बल्कि कुछ डिस्टेंस ट्रैवल करने के बाद हम जो है वो रेस्ट के अंदर आएंगे। और वो किस वजह से होता है? हमारे इनर्शिया की वजह से, कि वो अचानक से स्टेट के अंदर अगर कोई चेंज आ रहा हो तो उसे रेजिस्ट करता है, और फिर करते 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 आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ख़त्म होता जाता है और आखिर में वो चीज़ रेस्ट के अंदर आ जाती है। तो यहाँ पे भी यही चीज़ हो रही है कि वो पैडल मार रहा है और इतनी वेलोसिटी के ऊपर उसने पैडल मारना जो वो छोड़ दिया। तो ज़ाहिर सी बात है जब वो पैडल मारना छोड़ेगा तो आहिस्ता आहिस्ता करते करते उसकी वेलोसिटी जो है वो कम होती जाएगी और एक वक्त ऐसा आएगा कि वो ज़ीरो मीटर पर सेकेंड के ऊपर चला जाएगा या फिर रेस्ट के अंदर चला जाएगा। तो इस पॉइंट से, जिस पॉइंट से इसने पैडल मारना छोड़ा, ये जब रेस्ट के अंदर जाएगा तो कितना डिस्टेंस बोल रहे हैं बताओ कि वो ट्रैवल कर रहा होगा या फिर वो कितना डिस्टेंस है वो ट्रैवल करेगा। एक और चीज़ उन्होंने प्रॉब्लम के अंदर बताई हुई है कि assume the friction to be negligible. Friction जो है वो इस इंक्लाइंड प्लेन के ऊपर बिल्कुल नहीं है, वो ज़ीरो है। यानी कि इंक्लाइंड प्लेन का जो है वो आपके पास तीसरा केस दिया हुआ है, जिसके अंदर हमने देखा था कि जो इक्वेशन बनी थी वो क्या बनी थी, A is equals to G sine theta, A is equals to G sine theta. ये, ये आप लोग जो है वो वीडियो के अंदर देख लेना और उसके अंदर बाकी भी जो फार्मूले हैं वो भी जहन के अंदर जो है वो रिवाइज कर लेना। तो A is equals to G sine theta, हाँ यही वाली जो है वो आपके पास इक्वेशन होती है। तो अगर यहाँ पे हम लोग सॉल्व करें तो जो डिस्टेंस है आ, वो हम लोग किस इक्वेशन से निकाल सकते हैं, थर्ड इक्वेशन ऑफ motion से, क्योंकि इसके अंदर टाइम उन्होंने, उन्होंने नहीं दिया हुआ। तो two A S equals to V F square minus का वी आई स्क्वायर, ये हमारे पास जो फार्मूला होता है जब इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी मौजूद हो और आपको जो वो डिस्टेंस निकालना हो तो ये वाली इक्वेशन से जो आप निकाल सकते हो। यहाँ पे सिर्फ एक चीज़ नहीं है जो कि एक्सेलरेशन है। अगर एक्सेलरेशन आ जाए तो, अ, हमारे पास फाइनल वेलोसिटी भी है, इनिशियल वेलोसिटी भी है, हम डिस्टेंस जो निकाल के बता सकते हैं। तो एक्सेलरेशन कैसे आएगी, इस इक्वेशन से। और इस इक्वेशन के अंदर क्या-क्या चीज़ें जो है वो आपको चाहिए, एक तो थीटा चाहिए और एक जी चाहिए। तो जी की वैल्यू हमें पता है, यहाँ पे लिख देते हैं कि जी की जो वैल्यू होती है वो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है, और थीटा उन्होंने दिया हुआ जो कि 30 डिग्री है। तो यहाँ पे हम लोग बताएंगे कि A is equals to G sine theta होता है और A is equals to G की जो वैल्यू आपके पास 9.8 है, तो 9.8 यहाँ पे डाल दिया, और साइन थीटा की जो वैल्यू आपके पास 30 डिग्री है। तो इसे जब आप कैलकुलेटर में रख के सॉल्व करोगे तो 9.8 इंटू साइन 30 कितना आ जाएगा, 4.9।
फोर पॉइंट नाइन। और हमें पता है कि चूँकि ये जो साइकिल है आहिस्ता आहिस्ता रेस्ट के अंदर आ रही है, तो इसका मतलब कि इसकी जो एक्सेलरेशन है वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही है। आ, चेंज इन वेलोसिटी के अंदर क्या आ रहा है, मतलब वेलोसिटी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही है, डिक्रीज आ रहा है वेलोसिटी के अंदर, तो एक्सेलरेशन के साथ नेगेटिव का साइन आएगा। हम लोगों ने एक्सेलरेशन की टाइप्स पढ़ी हुई थी कि अगर वेलोसिटी इंक्रीज़ हो रही है, अगर वेलोसिटी इंक्रीज़ हो रही हो तो आपके पास पॉजिटिव एक्सेलरेशन होती है, या फिर जिसे हम लोग एक्सेलरेशन बोलते हैं। और अगर वेलोसिटी के अंदर डिक्रीज़ आ रहा है तो वो नेगेटिव एक्सेलरेशन या फिर उसे हम लोग रिटार्डेशन बोल रहे होते हैं। तो यहाँ पे नेगेटिव का साइन लगाना जो है वो ज़रूरी है, जो कि हम लोग आगे इस वाली इक्वेशन के अंदर भी डालेंगे। तो ये आपके पास जो है वो, वो एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई। अब इस इक्वेशन के अंदर डाल दो जो कि इक्वेशन नंबर वन है। तो इक्वेशन नंबर वन के अंदर जब हम लोग वैल्यूज डालेंगे तो टू ए की जगह पे माइनस का फोर पॉइंट नाइन और एस हमें निकालना है इक्वल्स टू वी एफ जो है वो आपके पास ज़ीरो है, तो ज़ीरो का स्क्वायर माइनस वी आई जो है वो आपके पास कितनी है थ्री पॉइंट फाइव, तो थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वायर। अब टू जब मल्टीप्लाई होगा फोर पॉइंट नाइन के साथ तो आंसर क्या आएगा, two multiplied by four point nine तो नाइन पॉइंट एट आ जाएगा, तो माइनस का nine point eight into S equals to zero का स्क्वायर जो है वो ज़ीरो मतलब हट जाएगा, और माइनस का थ्री पॉइंट फाइव का जो स्क्वायर है वो कितना आएगा, थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वायर twelve point two five. S जो आपको निकालना है तो ये चीज़ जो है वो वहाँ जाके डिवाइड हो जाएगी nine point eight, S is equals to minus का ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव और डिवाइडेड बाय माइनस का नाइन पॉइंट एट, इस माइनस के साइन से माइनस का साइन कैंसिल, और ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव जब डिवाइड होगा नाइन पॉइंट नाइन पॉइंट एट के साथ तो जो आंसर आएगा वो आपके पास वन पॉइंट टू फाइव आएगा, और ये मीटर के अंदर होगा क्योंकि ये डिस्टेंस है। और अगर इसे मैच करें बुक के साथ तो बुक के अंदर भी जो आपका आंसर है वो यही सेम है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि थ्री पॉइंट फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड के साथ, इनिशियल स्पीड के साथ जब ये पैडल करना छोड़ेगा तो आफ्टर कवरिंग वन पॉइंट टू फाइव मीटर ये रेस्ट के अंदर आ जाएगा। मतलब इतना डिस्टेंस ट्रैवल करने के बाद इसकी जो वेलोसिटी है वो ज़ीरो हो जाएगी। तो ये सिंपल सा जो था वो हमारे पास प्रॉब्लम था, प्रॉब्लम नंबर फोर्टीन। और फिर आखिरी के दो प्रॉब्लम रह गए हैं, वो भी कुछ इसी तरह के हैं। तो आ, प्रॉब्लम नंबर फिफ्टीन के ऊपर बढ़ते हैं और देखते हैं कि वो हमें क्या बता रहा है। जी तो ये हमारे पास प्रॉब्लम नंबर फिफ्टीन है और ये सेम एज इट इज़ जो आ, अभी हम लोगों ने प्रॉब्लम किया प्रॉब्लम नंबर फोर्टीन उसी की तरह है, और इसका डाटा जितना भी है सारा हमने यहाँ पे लिख लिया और इसको थोड़ा सा जल्दी जल्दी जो है सॉल्व करेंगे। थोड़ा सा पढ़ भी लेते हैं कि the engine of a motor car moving up forty five degree slope, कि एक आपके पास जो है वो, आ, मोटर कार है, एक गाड़ी है जो कि इंक्लाइन प्लेन या फिर एक स्लोप के ऊपर जो है वो ट्रैवल कर रही है और इसका एंगल दिया हुआ आपको फोर्टी फाइव डिग्री। ये आपके पास जो है वो एक कार है।
और आपसे बोला जा रहा है कि इसका जो इंजन है वो स्टॉप हो गया, अचानक से स्टॉप हो गया, और उस वक्त ये कितनी वेलोसिटी से मूव कर रही थी, इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, 65 kilometre per hour. Car initial velocity 63 kilometre per hour की, अ, जो है वो स्पीड से ट्रैवल कर रही थी और अचानक से इसका जो इंजन है वो स्टॉप हो गया, उसने काम करना जो है वो बंद कर दिया, मतलब गाड़ी बंद हो गई इतनी वेलोसिटी के ऊपर। How far will the car move before coming to rest. अब रेस्ट में आने से पहले पहले तक या फिर रेस्ट में आने तक ये कार कितना डिस्टेंस जो है वो ट्रैवल करेगी, वही वाला सेम प्रॉब्लम कि, आ, पैडल मारना छोड़ दिया या फिर इंजन जो है वो स्टॉप हो गया। इनिशियल स्पीड ये थी, फाइनल हमें पता है कि वो 0 मीटर पर सेकंड हो जाएगी, रेस्ट में आएगी तो इसका मतलब कि 0 मीटर पर सेकंड हो जाएगी। अब आपने बताना है कि डिस्टेंस जो है वो ये कितना ट्रैवल करेगी रेस्ट में आते आते। और वही बोला हुआ है कि फ्रिक्शन जो है वो आप, आ, ये समझो कि निग्लिजिबल है, फ्रिक्शन इस इंक्लाइन प्लेन के ऊपर है ही नहीं, फ्रिक्शन नहीं है तो जो इक्वेशन यूज़ होगी वो ये यही A is equals to G sine theta वाली होगी। तो दोबारा से वही है सा, सारा कुछ, two A S equals to V F square minus का वी आई स्क्वायर होता है, इसको बोल दो कि ये इक्वेशन नंबर 1 है। फिर जो है वो A is equals to G sine theta, A is equals to G nine point eight है और साइन थीटा की जगह पे जो है वो 45 आ जाएगा। ए इज इक्वल्स टू, इसे जब आप लोग सॉल्व करोगे तो, आ, 9.8 और साइन जो है वो आपके पास 45, तो इसका जो आंसर है वो कितना आ रहा है 6.929 और मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई। अब इस वाली इक्वेशन के अंदर पुट कर दो, 2 मल्टीप्लाई और इसके साथ माइनस भी आएगा क्योंकि ये डिक्रीज हो रही है एक्सेलरेशन, वही सेम कॉन्सेप्ट पीछे वाला। तो टू ए की जगह पे माइनस का 6.929 और साथ में S is equals to V F का स्क्वायर जो कि 0 का स्क्वायर और माइनस वी आई जो कि कितनी है 63 किलोमीटर। अच्छा, आ, ये जो इनिशियल वेलोसिटी है किलोमीटर पर आवर के अंदर दी हुई है, आपको ऐसे ही सिस्टम के अंदर लेके आना है तो इसे मीटर पर सेकंड के अंदर करना पड़ेगा। और मीटर पर सेकंड के अंदर किस तरह से करते हैं वो सबको पता है, 1000 से मल्टीप्लाई करते हैं और 3600 से डिवाइड कर देते हैं, तो ये आपको जो है वो कन्वर्ट कर देगा मीटर पर सेकंड के अंदर किलोमीटर पर आवर से। तो, आ, 17.5 जो है वो आपके पास आंसर आएगा और इसका स्क्वायर ले लो। <clears throat> इसे मल्टीप्लाई करवाओ 2 से तो क्या आंसर आ रहा है 13.85 और साथ में 9 माइनस के साथ, और यहाँ पे एस है और 17.5 का स्क्वायर लोगे तो 17.5 का स्क्वायर कितना आ रहा है, 0 तो हट जाएगा तो माइनस के साथ 306.25। एस जो आपने निकालना है तो माइनस का 306.25 और डिवाइडेड बाय 13.859, ये भी माइनस के साथ, माइनस से माइनस कैंसिल, और फाइनली जो आपके पास डिस्टेंस आएगा वो कितना आएगा 306.25 डिवाइडेड बाय थर्टीन पॉइंट एट फाइव और साथ में नाइन, तो जो आंसर आ रहा है वो आपके पास twenty two point zero nine metre आ रहा है। और अगर इसे भी हम लोग मैच करें अपनी बुक के साथ तो बुक के अंदर भी तकरीबन तकरीबन यही आंसर है, ट्वेंटी टू पॉइंट टेन या फिर ट्वेंटी टू पॉइंट ज़ीरो नाइन एक ही बात है। तो इसका मतलब कि इंजन जब इसका स्टॉप होगा और रेस्ट में आने आने तक ये जितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगी वो कितना होगा, ट्वेंटी टू पॉइंट ज़ीरो नाइन मीटर। तो ये आपके पास जो है वो प्रॉब्लम नंबर फिफ्टीन था। और अब आखिरी प्रॉब्लम भी हम लोग देख लेते हैं जो कि प्रॉब्लम नंबर सिक्सटीन है, वो भी कुछ इसी तरह का है, बस थोड़ा सा उसके अंदर जो है उन्होंने डाटा चेंज किया हुआ, मतलब डाटा सारे के सारा हमारा यही होगा, सिर्फ जो फ्रिक्शन की वैल्यू है वो उन्होंने जो है वो कुछ ना कुछ इसके अंदर शायद दी होगी, तो उसे भी हम लोग जो है उसी के साथ ही पढ़ लेते हैं। <clears throat> ये चीज़ जो है वो हम लोग यहाँ से मिटा देते हैं। और चूँकि डाटा सवाल के अंदर उन्होंने हमें बोला हुआ है कि आप फिफ्टीन वाला ही यूज़ करो, तो डाटा हमें पता है कि यही वाला हम जो है वो यूज़ करेंगे, तो यहाँ लिख देते हैं कि ये प्रॉब्लम नंबर सिक्सटीन है और इसी के साथ हम जो है वो इसको स्टार्ट कर लेते हैं प्रॉब्लम नंबर सिक्सटीन को। सिक्सटीन में बोला गया है कि इन problem number fifteen, problem number fifteen के अंदर फाइंड करके बताओ डिस्टेंस, दोबारा से आप जो है वो डिस्टेंस फाइंड करके बताओ, सारी चीज़ें वही हैं। प्रॉब्लम नंबर फिफ्टीन के अंदर डिस्टेंस फाइंड करके बताओ दैट द कार मूव्स, जो कि कार मूव कर रही है, इफ़ इट वेट्स, अगर इसका जो कार का वज़न है, इस वाले प्रॉब्लम के अंदर इन्होंने जो है वो कार का वज़न भी दे दिया है कि कार का जो वेट है वो कितना है, नाइनटीन और सिक्स ज़ीरो ज़ीरो न्यूटन। अगर कार का जो वज़न है वो आपके पास इतना हो और जो फ्रिक्शनल फोर्स है, फ्रिक्शनल फोर्स है वो ज़ीरो नहीं है बल्कि वो कितनी हो, फ्रिक्शनल फोर्स की जो वैल्यू आपके पास टू थाउजेंड, टू थाउजेंड न्यूटन हो। अगर वेट इतना हो और जो आपके पास फ्रिक्शन की वैल्यू वो इतनी हो तो बताओ अब वो डिस्टेंस कितना ट्रैवल करके बताएगी, अब वो डिस्टेंस जो है वो कितना ट्रैवल करेगी, तो ये आपने जो है वो निकाल के बताना है। तो इसके लिए हमें, अ, थोड़ी सी जो है वो अपनी डायग्राम को मॉडिफाई करना पड़ेगा। अब जो है वो आपके पास फ्रिक्शन भी आ गई है, तो ये आपके पास थीटा है जो कि फोर्टी फाइव डिग्री है और ये आपके पास जो है वो कार है जो इस इंक्लाइन प्लेन के ऊपर मूव कर रही है। इसका इंजन जो है वो इस डायरेक्शन के अंदर फोर्स लगा रहा होगा, फोर्स ऑफ द इंजन, ठीक है। और एक फोर्स जो है वो आपके पास अब फ्रिक्शन की भी यहाँ पे आ गई है, इसको लिख देते हैं कि ये फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है। और एक और फोर्स हमने पढ़ी थी कि जो इस बॉडी के ऊपर लग रही होती है नीचे की डायरेक्शन के अंदर, वो कौन सी फोर्स होती है, वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट। हमारे पास अब इन्होंने वेट भी दे दिया है, तो इसका वेट जो होगा वो कुछ इस तरह से होगा। और हमें पता है कि वेट के जो है हमने यहाँ पे दो कंपोनेंट बनाए थे, मतलब वेट को जब हम लोगों ने रिजॉल्व किया था तो एक उसका परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट होता है जो कि नॉर्मल रिएक्शन से बैलेंस हो रहा होता है। अगर आप लोगों ने वीडियो रिवाइज कर लिए तो ये सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होंगे। और एक जो है वो वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट होता है जो कि ये रहा, वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट होता है जो कि आपके पास कुछ इस तरह से होता है जो हमने यहाँ पे बना लिया है। और <clears throat> अगर थीटा आपको ये वाला दिया हुआ है तो ये जो आपके पास परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट होता है ये क्या होता है, ये बेसिकली आपके पास परपेंडिकुलर होता है। और कौन सा जो है वो आपके पास रेशो लग रहा होता है, ये रिलेशन लग रहा होता है यहाँ पे साइन थीटा का। Sine theta is equals to weight का पैरेलल वाला कंपोनेंट और डिवाइडेड बाय जो आपके पास वेट है। तो वो सा पैरेलल वाला कंपोनेंट जो है वो किसके बराबर होगा, डब्ल्यू साइन थीटा के। ये सारी चीज़ें हम लोग जो है वो पहले से कर चुके हैं अपनी डेरिवेशन के अंदर। तो आ, अगर यहाँ पे थोड़ा बहुत समझ में ना आए तो वहाँ पे आप जो है वो देख लेना <clears throat> उस वीडियो के अंदर। अच्छा, अब यहाँ पे अगर हम लोग एक रिलेशन बनाएं, ये सारा डाटा तो हमने यहाँ पे लिख लिया है। अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें, गाड़ी जो है ऊपर की तरफ जा रही है, गाड़ी ऊपर की तरफ जा रही है और इसके ऊपर दो फोर्सेज नीचे की तरफ भी लग रही हैं। <clears throat> तो यहाँ पे हमारे पास नेट फोर्स किसके बराबर आएगी, जो इसका इंजन है वो काम करना छोड़ दिया, उसने काम करना छोड़ दिया, वो अभी फ़िलहाल जो है वो जहन से निकाल दो। अभी सिर्फ ये देखो कि गाड़ी जो ऊपर की तरफ जा रही है, इसके ऊपर तीन फोर्सेज लग रही हैं, एक इंजन की फोर्स, <clears throat> एक फ्रिक्शन, फ्रिक्शन की फोर्स और एक वेट का पैरेलल वाला जो है वो कंपोनेंट जो कि इस इंक्लाइन प्लेन के साथ पैरेलल है, इस तरह से है। अब नेट फोर्स का कॉन्सेप्ट होता है जहाँ पे भी बॉडी के ऊपर एक से ज़्यादा फोर्स लग रही होती है और वो किसी एक ही डायरेक्शन के अंदर जा रही होती है, तो इसका क्या मतलब होता है कि वो वाली फोर्स ज़्यादा है। जैसे ब्लॉक की एग्जांपल हम लोग हर केस के अंदर लेते हैं। फ़र्ज़ करो कि यहाँ पे जो है वो बंदा एक फोर्स लगा रहा है जो कि दस न्यूटन की है, और यहाँ पे दो छोटे छोटे बंदे जो है इसके ऊपर फोर्स लगा रहे हैं, एक तीन न्यूटन की लगा रहा है और एक जो है वो आपके पास फ़र्ज़ करो कि एक न्यूटन की फोर्स लगा रहा है। तो बॉडी लाजमी सी बात है दस न्यूटन वाले बंदे बंदे की तरफ जाएगी, कितनी फोर्स से जाएगी वो आप कैसे निकालोगे, और वो आपको देखने से भी पता लग जाएगा कि छः न्यूटन, मतलब छः न्यूटन की फोर्स जो है वो आ, इसके ऊपर इजाफी लग रही होगी जो कि इसको इस डायरेक्शन के अंदर लेके जाएगी, और इसी को हम लोग नेट फोर्स बोलते हैं। और ये कैसे आती है कि बड़ी वाली फोर्स को छोटी वाली फोर्सेस से माइनस कर दो। अब ये गाड़ी जो है वो इस, इस डायरेक्शन के अंदर जा रही है, अगर ये गाड़ी इस डायरेक्शन के अंदर जा रही है तो इसका मतलब कि फोर्स ऑफ इंजन जो है वो ज़्यादा है और वो ओवरकम कर रही है इन दोनों को, लेकिन फिर भी ये लग तो रही है ना, तो इसका मतलब कि ये माइनस होंगी फोर्स ऑफ इंजन में से, जो कि आपको इजाफी फोर्स या फिर नेट फोर्स जो निकाल के बताएगी कि इस कार के ऊपर नेट फोर्स कितनी लग रही है। तो फोर्स ऑफ इंजन माइनस का आपके पास जो है वो वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट और प्लस जो है आपके पास फ्रिक्शन की फोर्स। ये माइनस का साइन जब अंदर जाके मल्टीप्लाई होगा तो नेट फोर्स जो है वो आपके पास किसके इक्वल आएगी, एफ एन लिख रहे हैं सिर्फ, जो कि नेट फोर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है शॉर्ट करने के लिए। तो फोर्स ऑफ इंजन माइनस का वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट और माइनस का, क्योंकि ये दोनों के साथ जो है वो माइनस होगा तो प्लस माइनस प्लस माइनस और माइनस प्लस माइनस यहाँ पे एफ। अब यहाँ पे इसको अगर हम लोग थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करें तो वेट का जो हमने पैरेलल वाला, पैरेलल वाले वेट का फॉर्मूला बनाया वो क्या बनाया, डब्ल्यू साइन थीटा। तो F net is equals to, और यहाँ पे अगर हम लोग इस एफ का भी फार्मूला लिख दें, यहाँ पे बता दो कि फोर्स जो होती है वो आपके पास according to Newton second law M A के बराबर होती है, और जो वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट है वो डब्ल्यू साइन थीटा के बराबर है, जो कि हमने वहाँ पे लिख दिया है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, M A is equals to F E minus का W sine theta weight parallel वाले की जगह पे और माइनस का फो फ्रिक्शन की फोर्स। अब सवाल जो है वो स्टार्ट करो। ये हमने एक इक्वेशन बना दी, ये हमने क्या किया, एक इक्वेशन बना दी। अब सवाल के अंदर उन्होंने उन्होंने हमें क्या बताया हुआ था कि इसका फो इसका इंजन जो है अगर बंद हो जाए, वर्क करना स्टॉप कर दे, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इंजन जो फोर्स लगा रहा था वो अब ख़त्म हो गई है। इंजन जो फोर्स लगा रहा था वो अब क्या हो गई, ख़त्म हो गई। इसका मतलब कि फोर्स ऑफ इंजन जो है वो कितनी हो गई, ज़ीरो। तो इस फोर्स ऑफ इंजन को हम लोग हटा सकते हैं। तो एम ए जो है वो किसके इक्वल आएगा, एफ ई की जो वैल्यू वो ज़ीरो है, तो ज़ीरो लिखो या फिर ना लिखो एक ही बात है। मतलब ये कि फोर्स ऑफ इंजन जो है वो अब ख़त्म हो जाएगी। तो आपके पास क्या बचेगा, माइनस का डब्ल्यू साइन थीटा और माइनस का एफ। अब यहाँ से अगर हम लोग देखें तो एक्सेलरेशन की कैसे वैल्यू निकलेगी या फिर इसकी इक्वेशन क्या बनेगी, माइनस का डब्ल्यू साइन थीटा माइनस का एफ, और ये जो एम यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा था ये डिवाइड के अंदर चला जाएगा। तो ये फाइनली आपके पास एक्सेलरेशन की वैल्यू या फिर एक्सेलरेशन का फार्मूला बना है। और हमें करना क्या है, डिस्टेंस निकालना है। और डिस्टेंस किस तरह से निकलेगा, सेम उसी तरह से जैसे पिछले सवाल के अंदर आया था कि two A S equals to V F square minus का वी आई स्क्वायर। मतलब ये कि बाकी सारी की सारी चीज़ तो वही है। एक्सेलरेशन पिछले वाले आ, पिछले वाले सवाल के अंदर हम लोग कैसे निकाल रहे थे, A is equals to G sine theta से। क्यों? क्योंकि इसके अंदर उन्होंने फ्रिक्शन को जो है वो निग्लिजिबल किया हुआ था, मतलब फ्रिक्शन की वैल्यू ज़ीरो थी। अब यहाँ पे फ्रिक्शन की वैल्यू आ गई तो उसके लिए हमें ये सारा काम करना पड़ा है। इसको बोल दो कि ये आपके पास इक्वेशन नंबर वन है। अब एक्सेलरेशन जो है वो आप इस वाले फॉर्मूले से निकालोगे, इस इक्वेशन के अंदर डालोगे और डिस्टेंस जो है वो फाइनली आपके पास निकल के आ जाएगा। अच्छा, अब अगर इस इक्वेशन को हम लोग गौर से देखें तो इसके लिए हमारे पास सारी चीज़ें मौजूद हैं। आ, आपके पास वेट भी है, थीटा भी है 45, फ्रिक्शन की फोर्स भी है, मास मास निकालना पड़ेगा और मास आपको जो है वो पता है कि वेट से आप लोग निकाल सकते हो। फॉर्मूला क्या होता है, वेट जो होता है वो आपके पास इक्वल होता है एम जी के, मास निकालना है तो जी यहाँ पे आके डिवाइड हो जाएगा, तो वेट डिवाइडेड बाय जी जो है वो आपको मास की वैल्यू देगा। तो nineteen six zero zero divided by nine point eight, इससे आपको जो है वो पता लग जाएगा कि जो मास है कार का वो कितना है। तो nineteen six zero zero divided by nine point eight, तो ये कितना आ रहा है टू थाउजेंड। तो यहीं पे लिख दो कि जो डाटा के अंदर ही लिख देना शुरुआत में ही करके कि मास जो है वो आपके पास टू थाउजेंड के जी है, क्योंकि जो यूनिट होती है मास की वो के जी होती है। तो यहाँ से ऐसे मिटा दो। अब बस एक्सेलरेशन की इस फॉर्मूले के अंदर वैल्यूज डालो सारी, जो कि माइनस का नाइनटीन सिक्स ज़ीरो ज़ीरो है वेट की जगह पे, इसके बाद साइन जो है वो आपके पास फोर्टी फाइव, थीटा की जगह पे फोर्टी फाइव, माइनस का जो फ्रिक्शन की फोर्स है वो टू थाउजेंड है, और डिवाइडेड बाई जो मास अभी हमने निकाला वो टू थाउजेंड ही था। तो एक्सेलरेशन की जो फाइनल वैल्यू आई वो कितनी आएगी, <clears throat> इसे सॉल्व करेंगे जब हम लोग nineteen six zero zero into sine forty five और माइनस का टू थाउजेंड और डिवाइडेड बाय दोबारा से टू थाउजेंड, तो जो आंसर आ रहा है वो आपके पास माइनस के अंदर seven point nine two nine six metre per second आ रहा है। और ये माइनस के अंदर क्यों आया है, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पे जो है वो डिक्रीज़ आ रहा है वेलोसिटी के अंदर, यानी कि रिटार्डेशन हो रही है, तो वो तभी खुद ही से जो है वो माइनस के अंदर यहाँ पे आया है। फिर अब आखिरी स्टेप क्या रह गया कि इक्वेशन नंबर वन के अंदर हम लोग एक्सेलरेशन की वैल्यू वैल्यू डालें और जो डिस्टेंस है उसकी वैल्यू निकाल लें। तो टू ए की जगह पे माइनस का सेवन पॉइंट नाइन टू नाइन और एस अपनी जगह पे, वी एफ जो आपको आपको पता है कि वो ज़ीरो हो जाएगी, हाँ, जब वो रेस्ट के अंदर आएगी तो वी एफ यानी कि ज़ीरो का स्क्वायर माइनस वी आई जो है वो उतनी है कितनी सेवनटीन पॉइंट फाइव, तो सेवनटीन पॉइंट फाइव का स्क्वायर। अब टू जब मल्टीप्लाई होगा सेवन पॉइंट नाइन टू nine six से, तो आपके पास क्या आंसर आएगा, माइनस का fifteen point eight five nine और साथ में एस, और सेवनटीन का स्क्वायर कितना आता है, ज़ीरो को अगर हम लोग हटा दें, ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो ही होता है, तो माइनस का सेवनटीन पॉइंट सेवनटीन पॉइंट फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा, three zero six point two five. और फाइनली एस निकालना है तो माइनस का three zero six point two five divided by minus का fifteen point eight five nine. इस माइनस के साइन से माइनस का साइन कैंसिल, और अगर हम लोग डिवाइड करें 306.25 को 15.859 से, तो जो आंसर आ रहा है वो आपके पास कितना आ रहा है, 19.310, और आगे बस इतना बहुत है। और साथ में इसकी जो यूनिट लगेगी वो मीटर लगेगी, क्योंकि डिस्टेंस की जो ऐसा यूनिट है वो आपके पास मीटर होती है। तो अब अगर, अ, हम इसे मैच करें अपनी बुक से, तो 16 का जो आपके पास आंसर आ रहा है वो 19.3 मीटर है, तो, अ, सेम है, इसका मतलब हमने सही सॉल्व किया है। और बाकी के जो फिर इसके प्रॉब्लम रह गए हैं 17, 18 और 19, उन्हें छोड़ दें क्योंकि वो इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। बस यहीं तक के जो प्रॉब्लम है वो करवाए जाते हैं और वही एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। और जितने टॉपिक्स हमने पढ़े, आ, वो सारे के सारे इसके अंदर जो है वो कवर हो गए हैं। तो ये जो थी वो लास्ट वीडियो थी चैप्टर नंबर 3 की। आ, थ्योरी भी हमने सारी की सारी इसकी ख़त्म कर दी और आज की वीडियो के अंदर इसके जितने प्रॉब्लम्स थे, आ, वो भी, आ, हमने जो है वो पूरे के पूरे सॉल्व कर लिए, आ, समझ लिए। तो अब नेक्स्ट वीडियो से हम लोग अगला चैप्टर जो कि चैप्टर नंबर, आ, 4 है, motion इन 2 डायमेंशन, उसे स्टार्ट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।